इस अमेजिंग कहानी की शुरुआत होती है लिया नाम की एक लड़की को दिखाते हुए, जो कि अपनी मदर लॉरी के साथ रहा करती थी। लिया के लिए बहुत ही क्रिटिकल फेज चल रहा होता है क्योंकि हाल ही में उसके फादर की मौत हो गई और ये मौत एक खतरनाक बीमारी की वजह से हुई होती है, जिसका इलाज वो लोग प्रॉपर कर नहीं पाए थे। लिया के जिंदगी में एकदम डार्कनेस आ चुकी थी क्योंकि उसके सिर्फ एक फादर ही थे जो हमेशा उसे मोटिवेट किया करते, लेकिन उसके एकदम अपोजिट लॉरी उसे ज्यादा सपोर्ट नहीं किया करती। अब लिया जब इतना ज्यादा नेगेटिविटी में जा रही होती है तो उसने जानबूझकर विचेस और काला जादू सीखने पर ध्यान दे दिया, क्योंकि ये तन्हाई में उसका साथी बन चुका था। लिया को ऐसा लगता कि अगर वो अकेलेपन को मिटाना चाहती है तो उसे कोई ना कोई तो चाहिए, भले ही वो उसके साथ फिजिकली ना प्रेजेंट हो, लेकिन काले जादू का यूज करके उसे बहुत ही ज्यादा अच्छा फील होता था। लिया अलग-अलग टाइप के हॉरर स्टोरीज देखने लगी और कई सारी बातें काले जादू के बारे में अपने ध्यान में बिठा लेती है। वो हर चीजों को ब्लैक मैजिक से रिलेट करने लगती, लेकिन इन सारी चीजों में लिया अकेली नहीं थी, बल्कि उसके साथ कॉलेज के कुछ दोस्त भी होते हैं। जेनिस नाम की एक लड़की और एरॉन और रॉब नाम के दो लड़के भी मौजूद थे। वो सभी मिलकर एक ग्रुप बनाते हैं जिसके अंदर वो ब्लैक मैजिक और विचेस के बारे में ही बात किया करते। वो जितना हो सके उतना ज्यादा सबूत इकट्ठा करते जिससे कि वो प्रूव कर पाए कि ब्लैक मैजिक जैसी चीज होती है और वो सच में किसी शैतान को देखने की प्रैक्टिस करने लगे। हालांकि इन सारे लोगों में कॉमन बात होती है कि इन्हें ब्लैक मैजिक पसंद है, लेकिन लिया के लिए ये सिर्फ एक ब्लैक मैजिक नहीं था, बल्कि उसके लाइफ में जो नेगेटिविटी चल रही है उसका ये एक सॉल्यूशन है। वो तो ब्लैक मैजिक का यूज करना सिर्फ शौक के लिए नहीं करती थी, बल्कि लिया तो इसे अपनी पूरी जिंदगी ही समझती है जो अकेलेपन में उसका साथ दे रहा है। बाकी सभी दोस्त तो ये सारी चीजें सिर्फ मजे के लिए कर रहे थे, उनके पास लिया जैसा विजन नहीं होता। लिया चाहती थी कि वो अपने इन्हीं दोस्तों के साथ इतना ज्यादा एक्सप्लोर करे इन डार्क मैजिक वाले रहस्यों को, जब तक वो किसी असली शैतान को अपने सामने न देख पाए। इन सारी चीजों में तो लिया अपनी जान तक कुर्बान करने के लिए रेडी थी, क्योंकि उसने ये सोच लिया था कि अब उसकी लाइफ में ज्यादा कुछ एक्साइटिंग बचा ही नहीं रह गया है। लिया तो अब यहाँ पर एक ऑथर के पास जाती है जो काफी ब्लैक मैजिक की किताबें लिखा करता था। उसकी एक किताब थी जिसका नाम प्राइमर होता है। लिया और उसके दोस्तों ने वो पूरी किताब अच्छे से पढ़ ली थी और उन ब्लैक मैजिक के मंत्रों को अप्लाई भी किया था। लेकिन वो उस ऑथर से जाकर कहती है कि आपको और भी ज्यादा ब्लैक मैजिक की स्पेल्स लिखने चाहिए, हम उसके ऊपर एक्सपेरिमेंट करते हैं और हमें आपकी रिसर्च काफी अच्छी लगती है। उस ऑथर ने कहा कि ये सारी चीजें फिक्शनल हैं, इसे कोई भी सच ना माने। लेकिन लिया और उसके सभी दोस्तों इसे सच मानने ही लगे थे। अब यहाँ पर लिया जब अपने फ्रेंड्स के साथ बैठी हुई थी तो जेनिस नाम की उसकी एक फ्रेंड कुछ बता रही होती है। जेनिस एक तरीके से सभी का ब्रेन वॉश कर रही थी अपने पेरेंट्स के प्रति। वो बताने लगी कि हमारे पेरेंट्स हमारे ऊपर जास्ती करते हैं, वो चाहते हैं कि हम उनकी इज्जत करें चाहे कुछ भी हो जाए। वो हमसे बड़े हैं लेकिन वो भी कभी-कभी गलती करते हैं, इसीलिए हमें अपने पेरेंट्स की बिल्कुल इज्जत नहीं करनी चाहिए। जेनिस की इन सारी बातों से लिया और वो दोनों लड़के भी इन्फ्लुएंस होने लगे थे, जिनके मन में अब अपने पेरेंट्स के प्रति बहुत ही गलत भावनाएं जागने लगी थी।
अब उन सभी को काफी लेट हो जाता है, इसीलिए लिया को छोड़ने के लिए एरॉन कार में आ चुका था। हालांकि जब वो घर जाने के लिए निकल रही होती है तो एरन उसके पास आने की कोशिश करता है, लेकिन लिया ने उसे मना कर दिया और सीधा अपने घर में आ गई। लिया की मदर लॉरी उससे पूछने लगी कि आखिरकार तुम्हें इतनी लेट कहां पर हो गई, तुम्हें बिल्कुल भी नहीं समझता कि मैं यहाँ पर कितना परेशान हो रही थी। लॉरी यहाँ पर लिया को एक बात बताती है कि हम यहाँ से कहीं दूसरी जगह पर शिफ्ट हो रहे हैं, क्योंकि जब से उसके हस्बैंड मरे हैं तब से लॉरी यहाँ पर ज्यादा टाइम तक नहीं रह सकती, क्योंकि यहाँ पर उसके हस्बैंड की बहुत सारी यादें हैं जो उसे अच्छी तरीके से जीने नहीं दे रहे। इसीलिए अब लॉरी ने ये डिसाइड किया है कि वो ये अपार्टमेंट छोड़कर कहीं दूर चले जाएंगे। लिया काफी ज्यादा उदास हो गई क्योंकि इस वजह से तो वो अपने ग्रुप से अलग हो जाएगी और फिर उसके पास कोई भी नहीं बचेगा जो ब्लैक मैजिक में उसकी हेल्प कर सके। पर अब उसकी मदर ने मन बना लिया था तो लॉरी और लिया को उस घर छोड़कर वापस दूसरी जगह पर जाना ही पड़ा। लिया ने जब अपने दोस्तों को भी ये बात बताई थी तो वो काफी ज्यादा उदास हो गए, क्योंकि उनका ग्रुप ब्लैक मैजिक के ऊपर काफी टाइम से रिसर्च कर रहा था और वो साथ में सारी चीजें एक्सपीरियंस करते। यहाँ लॉरी अगले दिन ही लिया को लेकर उस फॉरेस्ट के बीचों बीच वाले अपार्टमेंट में आ जाती है जहां पर वो शिफ्ट हो रहे थे। उन्होंने एक दिन के अंदर ही सारा सामान शिफ्ट कर लिया था, जिससे कि वो रहना भी स्टार्ट कर देते हैं। अब धीरे धीरे लॉरी सारी चीजों में बिजी होती चली गई और उसका अकेलापन दूर हो जाता है। उसे तो अब अपने हस्बैंड की यादें भी नहीं आती, लेकिन ऐसा लिया के साथ नहीं था। वो अब पहले से भी और काफी ज्यादा अकेली हो गई थी क्योंकि उसके पास उसका ग्रुप नहीं मौजूद होता है। वो तो सिर्फ अपनी मदर की तरफ देखते रहती कि ये किस तरीके से खुश रह रही है इतनी नेगेटिविटी में भी। लेकिन अब लॉरी अपनी जिंदगी में आगे बढ़ना चाहती थी, इसीलिए वो पास्ट की सारी बातें भुला देती है। लॉरी अपने आप को बिजी रखने के लिए लिया को स्कूल छोड़ने के लिए जाती थी, जिससे कि ड्राइविंग में उसे अब काफी मजा आने लगा था। पर लिया की हालत यहाँ पर बहुत ही ज्यादा खराब हो रही होती है। लिया तो स्कूल जाती लेकिन उसे अपने दोस्तों के साथ टाइम स्पेंड करने का मौका ही नहीं मिलता, क्योंकि स्कूल खत्म होने के बाद तुरंत ही लॉरी उसे लेने के लिए आ जाती। एक तरीके से लिया अपनी मदर को विलेन मानने लगी थी कि वो उसकी आजादी धीरे धीरे छीन रही है, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं था। अगर लॉरी ऐसा सच में चाहती तो वो अपनी बेटी का स्कूल कब का बदल देती, लेकिन वो जानबूझकर उसे वहीं रखती है क्योंकि लिया के वहां पर कई सारे दोस्त हैं। सिर्फ वो इतना चाहती है कि उसकी बेटी किसी गलत रास्ते पर ना चले। पर लिया तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं समझ रही थी और लॉरी के साथ घर पर आकर बहस करने लगी। दोनों में काफी ज्यादा झगड़े होते हैं और अब आखिरकार लॉरी ने एक कड़वा शब्द कहा जो कह रही थी कि तुम्हारा चेहरा भी मेरे हस्बैंड की याद दिलाता है, काश मैं इसे भी मिटा सकती। लिया ये बातें सुनकर काफी डिस्टर्ब हो जाती है और रोते हुए सीधा फॉरेस्ट की तरफ भागने लगी। वो अगले मोमेंट में बोलती है कि काश मेरी मदर मर जाती, और अब उसे एक बहुत ही अच्छा आइडिया आया होता है। उसने तो प्राइमर नाम की उसी ऑथर की किताब में लिखे गए सारे स्पेल्स अप्लाई किए जो कि एक रिचुअल होता है जिसमें किसी भी इंसान को टॉर्चर करके मार दिया जाता था। सारी सामग्री और सारी विधि उसके अंदर लिखी हुए होते हैं, जिसे कि लिया काफी अच्छी तरीके से फॉलो करने लगी और अपनी मदर के थोड़े से बाल लेकर उसमें इंक्लूड कर देती है। यानी कि वो सच में एक खतरनाक रिचुअल कर रही है जिससे उसकी मदर को काफी ज्यादा टॉर्चर झेलना पड़ेगा। लिया ने तो बुक के अंदर लिखे गए सारे स्टेप फॉलो किए और पेड़ों के ऊपर लाल धागे बांधकर एक स्टार का निशान बना दिया। अपनी मदर के बाल उसने कई सारे दूध के अंदर डाले और अपना खून भी इंक्लूड किया। जैसा जैसा उस बुक में लिखा गया था वो वैसा ही परफॉर्म करती है और अंत में उस स्टार के एकदम बीचों बीच पत्थर मारकर उस विधि को खत्म किया जाने वाला था। दरअसल ये विधि होती है एक खतरनाक आत्मा को बुलाने की, जिसका नाम पाई विकेट था। दरअसल ये एक ऐसी आत्मा होती है जो कई साल पहले डिस्कवर की गई थी और ये इन्हीं सारी विधियों को परफॉर्म करने के बाद बुलाए जाने पर आती थी। सालों पहले एक जादूगर ने इस आत्मा को डिस्कवर किया था और बुलाए जाने पर यह आत्मा किसी जानवर की बॉडी में आती थी और बुलाने वाले की हर बात पूरी करती थी। लिया ने ये सारा रिचुअल कंप्लीट कर लिया और सीधा अपने घर पर चली गई। उसने तुरंत ही हाथ धो लिए ताकि उसकी मदर को कुछ पता ना चले, लेकिन लिया के हाथ पर जो कट लगा हुआ था उसमें से खून गिरने लगा तो उसकी मदर काफी परेशान हो गई और जल्दी जाकर उसकी मरहम पट्टी करती है। लॉरी यहाँ पर बहुत ही ज्यादा उदास हो गई और अपनी बेटी से माफी मांगने लगी उन वर्ड्स के लिए जो कि उसने लिया से कहे थे। उसे भी बहुत बुरा लग रहा था कि उसने अपनी बेटी पर इस तरीके से चिल्लाया। दोनों ही एक दूसरे को सॉरी कहते हैं और एक दूसरे से सुलह कर लेते हैं। लेकिन अब बात यहाँ पर खत्म नहीं हुई थी। लिया ने उस खतरनाक आत्मा को बुला दिया था, जिससे कि अब लिया को डर लगने लगा कि उस पाई विकेट की आत्मा कहीं यहाँ आ ना जाए। वो रात भर इसी तरीके से सोचती रही, इसीलिए उसे नींद भी नहीं आती। अंधकार एक तरीके से लिया को खाता जा रहा था। सुबह उठने पर जब लिया को पता चला कि आई विकेट की आत्मा अभी तक नहीं आई तो वो थोड़ा सा चैन की सांस लेती है। लेकिन वो जैसे ही दरवाजे के पास जाती है तो वहां पर काफी सारी मिट्टी गिरी थी, जैसे कि फॉरेस्ट से अंदर कोई आया हो। लिया ने इन बातों को अपनी मदर से छुपाया और उन सारी चीजों को साफ कर दिया। लिया और उसकी मदर निकल पड़ते हैं शहर के अंदर ताकि लॉरी अपने लिए कुछ पार्ट टाइम जॉब देख सके। लिया भी अपनी मदर की मदद इन सारी चीजों में करती है। लिया और लॉरी साथ में कोई पार्ट टाइम जॉब ढूंढने के लिए एक शॉप के अंदर चले गए। वहां पर लॉरी शॉपकीपर से बात कर ही रही होती है, तभी लिया की नजर एक विच के डॉल के ऊपर गई जो अचानक से हिलने लगी और उसकी नजर बार-बार एक फ्रेज के ऊपर जा रही थी जो केयरफुल रहने के लिए कहती है। इन सारी चीजों को लिया कनेक्ट कर रही थी उस रिचुअल से, क्योंकि उसे लगने लगा था कि शायद वो विच वापस आ चुकी है जिसे कि उसने अपनी ही मदर को मारने के लिए कहा था।
लिया इन सारी चीजों के बारे में काफी ज्यादा डर गई और वहां से तुरंत ही निकल पड़ी। लेकिन वो अपनी मदर को कैसे बताए कि उसने ये रिचुअल उन्हें ही मारने के लिए किया था। लॉरी को तो पार्ट टाइम जॉब मिल चुकी होती है, इसीलिए वो काफी खुश थी और वो कार के अंदर जा रही होती है तो लिया का हाथ पकड़कर उससे प्यार जताती है। लिया को लगने लगा कि ये उसका वहम था और उसे अपनी मदर के साथ करंट मोमेंट को एंजॉय करना चाहिए। लेकिन तभी उनके सामने एक कार आ गई जो कि टकराने वाली थी, लेकिन लिया ने इसे देख लिया तो वो जोर से चिल्ला देती है। लॉरी ने तो तुरंत ही कार को मोड़ लिया होता है जिससे उनकी जान बच गई। हालांकि सिर्फ कार को थोड़े से डैमेज हो चुके थे, लेकिन अगर ये एक्सीडेंट हो जाता तो लिया तो बच जाती क्योंकि उसने सीट बेल्ट लगाई थी, लेकिन लॉरी इसमें नहीं बच पाती। लिया समझ गई कि अभी भी शायद ये सारी चीजें उस रिचुअल से रिलेटेड हैं। वो तो फिलहाल के लिए यही प्रे कर रही थी कि काश वो आत्मा जिसे कि पाई विकेट कहा जाता है वो यहाँ पर न आए और ना ही उसकी मदर को मारे। लिया तो अपनी मदर को ये सारी बातें बता भी नहीं सकती थी, वो बिना कुछ किए सोने चली जाती है। लेकिन तभी अचानक लिया को ऐसा लगने लगा कि उनकी छत के ऊपर कोई चढ़ रहा है। वो बहुत ही ज्यादा डर कर अपनी मदर को उठाती है और लॉरी ऊपर जाकर चेक करने लगी। हालांकि काफी ज्यादा ढूंढने के बाद वहां कोई भी नहीं मिलता, इसीलिए लॉरी अपनी बेटी को सो जाने के लिए कहती है। अगले दिन यहाँ लिया लॉरी की सारी मदद करती है क्योंकि उसके स्कूल की छुट्टियां चल रही थी। वो अपने आप को पूरा बिजी रखने की कोशिश करती है, लेकिन जो रिचुअल उसने परफॉर्म किया है अपनी मदर के अगेंस्ट वो उसे भुला नहीं पा रही थी। इसी फ्रस्ट्रेशन में लिया सोने के लिए चली जाती है और लॉरी ने उस कमरे की लाइट बंद कर दी। ये बहुत खतरनाक चीज होती है क्योंकि अब थोड़े ही देर के अंदर एक अजीब सी परछाई उसके कमरे में आती हुई दिखाई दी। ये परछाई कुछ समय के लिए लिया को तो देखती रह गई, लेकिन फिर उसके सामने आकर उसके पास चली जाती है। ये कोई और नहीं बल्कि पाई विकेट की आत्मा थी जो लिया के बुलाने पर ही यहाँ आई है। कुछ देर बाद लिया ने जब अपनी आंखें खोली तो वो उसी स्पॉट पर मौजूद थी जहां पर उसने वो रिचुअल परफॉर्म किया था। लिया के हाथ पर काफी ज्यादा खून का निशान होता है जिसे कि उसने पेड़ के ऊपर लगा दिया था, यानी कि पाई विकेट ने लिया का थोड़ा सा खून लिया है ताकि वो ये रिचुअल कंप्लीट करके लिया ने उससे जो मांगा था वो पूरा कर दे, यानी कि उसकी मदर को जान से मारना। लिया इस बात से काफी ज्यादा डर गई और वो सीधा भागते हुए अपने दोस्तों के पास पहुंची क्योंकि उनके अलावा उसे कोई नहीं समझ सकता था। लिया ने सब कुछ बताया कि किस तरीके से उसने अपनी मदर को मारने के लिए पाई विकेट नाम की वो रिचुअल परफॉर्म किए। हालांकि ये सारी बातें सुनने के बाद लिया का कोई भी फ्रेंड उस पर भरोसा नहीं करता क्योंकि ऑथर ने खुद कहा था कि उसने ये सारी चीजें फिक्शनल टाइप से लिखी हैं। लेकिन रॉब नाम का एक दोस्त तो कह रहा था कि तुम्हें उससे नहीं बल्कि इस बात से डरना चाहिए कि तुमने अपनी मदर को मारने के लिए ये रिचुअल परफॉर्म किया। हालांकि एरॉन लिया की मदद करना चाहता था पर वो समझ नहीं पा रहा था। तब जाकर जेनिस नाम की उसकी दोस्त लिया का साथ देने के लिए रेडी होती है और बोलती है कि मैं अपनी आंखों से देखना चाहती हूँ, यानी वो लिया के साथ उसके अपार्टमेंट में चली गई। लिया को थोड़ा सा अच्छा लगता है क्योंकि वो कई दिनों बाद अपने एक बेस्ट फ्रेंड के साथ रह रही थी। जेनिस और लिया साथ में काफी सारे मजे करते हैं और रात भी वहीं पर गुजारते हैं।
वो दोनों तो सच्चाई का पता करने के लिए पास ही वाले फॉरेस्ट में चले गए, वो भी रात के समय। पर थोड़ी देर तक आगे जाने के बाद लिया के सामने जेनिस खड़ी हुई थी, वो एकदम से स्टक हो जाती है। लिया इस बात से काफी ज्यादा डर गई, पर ये जेनिस का एक मजाक था। वो तो बाद में एकदम नॉर्मल हो जाती है और लिया का मुंह देखकर हंसने लगती है। वो दोनों फिर से घर के अंदर आ गए और रात होने पर लिया अपने कमरे में सोती है और जेनिस नीचे वाले सोफा पर आकर। जेनिस गहरे नींद में थी, लेकिन थोड़ी देर में उसके ऊपर भी वही साया आ जाता है जो कि पाई विकेट का था। उसने तो जेनिस के ऊपर काफी बुरी तरीके से हमला किया और उसे बेहोश कर दिया। सुबह होने पर लॉरी लिया के पास आती है और पूछती है कि आखिरकार तुम्हारी फ्रेंड जेनिस कहाँ पर चली गई। दोनों मिलकर पूरा घर छान मारते हैं, लेकिन जेनिस उन्हें मिलती नहीं। फिर पता चला कि जेनिस तो कार के अंदर खुद को लॉक करके बैठी हुई है। जेनिस का मुंह बहुत ही ज्यादा डरा हुआ था और वो एकदम घबराई थी। लिया जल्द से जल्द जेनिस के पास जैसे ही जाती है और उसे टच करती है तो जेनिस उसके ऊपर भड़कने लगी। वो कहती है कि मुझसे दूर चले जाओ और मुझे इस अपार्टमेंट में वापस कभी नहीं जाना और आज के बाद मैं यहाँ आऊंगी भी नहीं। लॉरी जल्द से जल्द जेनिस को उसके घर पर छोड़ देती है, पर लिया को एक्चुअल में पता भी नहीं चला था कि आखिरकार जेनिस के साथ हुआ क्या था। जेनिस तो अगले दिन स्कूल भी नहीं आती, जिससे कि लिया को काफी फिक्र होने लगी। वो जेनिस को मैसेज करके भी बोलती है कि आखिरकार सच्चाई क्या है और कल रात मेरे घर पर आखिरकार तुम्हारे साथ हुआ क्या था। लेकिन जेनिस की तरफ से लिया को कोई भी रिप्लाई नहीं आता। अब यहाँ क्लास खत्म होने के बाद लॉरी अपनी बेटी को पिक करने के लिए आई थी। लिया ने पूछा कि आखिरकार मुझे जेनिस का रिप्लाई क्यों नहीं आ रहा है। तब लॉरी बताती है कि उसे कमरे के अंदर बंद किया गया है। वो बहुत अजीब तरीके से हरकतें करने लगी थी। लॉरी ने अब अपनी बेटी को बताया कि मुझे कुछ इंपॉर्टेंट काम से कल जाना है, तो मैं कल तुम्हें पिक करने नहीं आ सकती, तुम बस पकड़ के वापस घर आ जाना। लिया इस समय काफी परेशान थी और वो समझ नहीं पाती कि आखिर वो क्या करे। हालांकि स्कूल आने पर एरॉन भी बार बार उससे पूछता है कि आखिर तुम किस परेशानी में हो, लेकिन लिया उसे कुछ न बताती क्योंकि वो और भी ज्यादा दोस्तों को परेशानी में नहीं डालना चाहती थी। लिया को तो एक ही आदमी दिख रहा था, यानी कि वो रॉवेन, जो कि बुक का ऑथर था। उसने जल्द से जल्द रॉवेन को ईमेल किया और उससे हेल्प मांगी। कुछ ही समय के अंदर अंदर रॉवेन उसे रिप्लाई दे देता है। सारे केस को डीपली स्टडी करने के बाद उस ऑथर यानी कि रॉवेन ने लिया को बताया कि तुमने जिस तरीके से वो रिचुअल परफॉर्म करके पाई विकेट को बुलाया है वो इस दुनिया में अब आ चुकी है। सबसे पहले वो तुम्हारे द्वारा बताए गए काम को कंप्लीट करेगी और फिर तुम्हें परेशान करेगी। इसका सबसे सेफ इलाज ये था कि तुम सारे रिचुअल्स वापस से करो, लेकिन वो तुम्हें उल्टे तरीके से करने होंगे। और हाँ, यहाँ पर रॉबिन एक शॉकिंग बात बताता है कि वो पाई विकेट की आत्मा इतनी पावरफुल है कि वो किसी भी लिविंग एंटिटी का रूप धारण कर सकती है और वो पूरी कोशिश करेगी कि तुम ये रिचुअल कभी ना कंप्लीट कर पाओ, लेकिन तुम्हें बिल्कुल भी भरोसा नहीं करना है और ये रिचुअल कंप्लीट करके उस आत्मा को रोकना होगा। इन सारी चीजों में कोई और तुम्हारी मदद नहीं कर सकता, क्योंकि ये रिचुअल तुमने अकेले किया था तो वो खतरनाक विच तुम्हें ही दिखाई देगी।
लिया ये सारी बातें अच्छे से समझ जाती है और वो सीधा निकल पड़ी थी उसी रिचुअल वाली जगह पर जाने के लिए। सबसे पहले उसे इंग्रेडिएंट चाहिए थे, लेकिन बीच रास्ते में उसे ऐसा लगता है कि कोई उसका पीछा कर रहा है। ये जरूर वही पाई विकेट होगी जो उसके ऊपर नजर रख रही है। लिया पीछे मुड़कर देखती नहीं और सीधा अपने अपार्टमेंट की तरफ भाग जाती है। उसने रिचुअल के सारे सामान इकट्ठा कर लिए, लेकिन उसे अपनी मदर के बाल नहीं मिलते, इसीलिए वो सिंक में जाकर तुरंत ही चेक करने लगी, जहां उसे कुछ क्वांटिटी में बाल मिल गए थे। लिया के हाथ से थोड़ा सा दूध नीचे गिर जाता है, जिससे वहां पर एक अजीब तरीके का शेप बन गया। ये शेप बहुत ही खतरनाक होता है और ये किसी जादुई कर्ज जैसा दिखाई दे रहा था। लिया ने सारे सामान इकट्ठा किए और सीधा उस जगह पर चली गई जहां पर रिचुअल किए जाने होंगे। हालांकि लिया को अब यहाँ पर अपनी मदर लॉरी के पीछे से आवाज सुनाई देती है, पर लिया समझ गई कि ये जरूर वो खतरनाक विच होगी जो उसे गुमराह करने की कोशिश कर रही है, क्योंकि उसकी मदर तो यहाँ पर है ही नहीं और वो कहीं दूसरी सिटी में गई है काम करने के लिए। लिया तुरंत ही वो सारे रिचुअल के सामान इकट्ठा करके उसे रिवर्स डायरेक्शन में करने लगी। हालांकि एकदम बीचों बीच अचानक उसे अपनी मदर की डेड बॉडी दिखाई देती है जो सामने की तरफ पड़ी हुई थी। फिर भी उसे अपनी मदर के चिल्लाने की आवाज आ रही थी, लेकिन यहाँ अपनी मदर की लाश देखकर लिया को लगने लगा कि शायद उस पाई विकेट ने सच में मेरी मदर को जान से मार दिया। वो पूरा रिचुअल इसी तरीके से बंद करके बहुत ही ज्यादा रोने लगी। फिर बाद में हमें लॉरी की लाश को आंख खोलते हुए दिखाया गया, यानी कि वो उसकी मदर नहीं थी बल्कि सच में ये पाई विकेट है जिसने कि लिया का ये रिचुअल पूरी तरीके से रोक दिया है और अब वो उसकी तरफ बढ़ रही है उसकी जान लेने के लिए। अब यहाँ पर लिया को एरॉन का मैसेज आता है कि वो उसके घर के पास पहुंच चुका है, इसीलिए लिया तुरंत ही अपने अपार्टमेंट की तरफ भागने लगी क्योंकि एरॉन उसकी मदद कर सकता था। वो खतरनाक पाई विकेट अभी भी उसका पीछा कर रही होती है जिसकी आवाज उसे साफ-साफ सुनाई देती जा रही थी। लिया जैसे ही घर के पास पहुंची तो उसे अपनी मदर वहां पर बैठी हुई दिखाई दी, पर लिया को ये पता था कि ये पाई विकेट है, इसीलिए वो जान बचाकर घर के अंदर चली गई। यहाँ वो पाई विकेट अपनी असली रूप में आकर उसके पीछे लग जाती है। लिया तो इन सारी चीजों से डर कर बाहर की तरफ भागती है, पर वहां फॉरेस्ट के अंदर भी उसे उसकी आत्मा दिखाई दे रही थी। लिया इसीलिए घर के अंदर आकर एटिक के अंदर जाकर छुप जाती है। धीरे धीरे उसे आवाज आ रही थी कि कोई उसकी तरफ बढ़ रहा है और ये उसकी मदर लॉरी होती है। लॉरी तो अपनी बेटी को शांत करा रही थी कि मैंने तुम्हें काफी सारी आवाजें दी, लेकिन तुम मुझसे दूर क्यों भाग रही हो। लॉरी की आवाजें काफी भारी होती जा रही थी, इसीलिए अब लिया ये समझ जाती है कि ये मेरी मदर नहीं बल्कि वो खतरनाक विच है जो मुझे मारना चाहती है। इसीलिए लिया ने अब जल्द से जल्द उस खतरनाक विच को डैमेज करते हुए सीधा वो कार के पास चली जाती है और उसने ये सोच लिया था कि वो इस विच को मार कर ही रहेगी, क्योंकि अगर वो इसे नहीं मारेगी तो उसकी मदर भी खत्म हो जाएगी और फिर ये उसे टॉर्चर करेगी। इसीलिए लिया ने अपनी कार के अंदर से फ्यूल निकाला और सीधा उस विच के ऊपर छिड़क दिया जिसने कि उसकी मदर का रूप धारण किया था। लिया ने तुरंत ही आग लगा दी, जिससे कि वो खतरनाक विच जलने लगती है और साथ साथ पूरा घर भी जलकर राख हो चुका था। लिया इन चीजों को अच्छी तरीके से देख नहीं पाती और वो वहीं बेहोश हो जाती है। सुबह होने पर जब एरोन वहां पर पहुंचा तो वो बाहर की तरफ लिया को देखता है, इसीलिए वो तुरंत ही लिया को हॉस्पिटल लेकर आ गया। इस घटना को जब पुलिस ऑफिसर्स को पता चला तो वो इसके ऊपर इन्वेस्टिगेशन करते हैं। लिया जब होश में आई तो उसे थोड़ा सा सुकून मिल रहा था कि उसने उस पाई विकेट को मार दिया, पर वो पुलिस ऑफिसर्स अपनी इन्वेस्टिगेशन में ये बोल रहे थे कि हमें वहां पर और कोई भी नहीं मिला, सिर्फ जिस घर में आग लगी हुई थी हमें उस जगह पर एक लेडी की बॉडी मिली है जो कि करीब करीब चालीस साल की हो सकती थी। यहाँ जाकर लिया को एक डार्क रियलिटी पता चली। दरअसल लिया ने जिसे पाई विकेट समझकर आग लगाई थी वो और कोई नहीं बल्कि उसकी मदर लॉरी होती है। उस समय तो पाई विकेट वहां मौजूद ही नहीं थी। तब जाकर लिया को रियलाइज हुआ कि पाई विकेट ने जैसा कहा था उसने वैसा ही किया, यानी कि पाई विकेट ने लिया के ही हाथ से उसकी मदर का मर्डर करा दिया और अब वो लिया को टॉर्चर करेगी जब तक वो अपनी जान खुद नहीं ले लेती। लिया की जिंदगी जो पहले से डार्कनेस में चल रही थी वो अब बहुत ही ज्यादा सदमे में चली जाती है। उसे इतना नहीं पता चला था कि वो उसकी रियल मदर थी। अगर वो थोड़ा भी ध्यान लगाती तो इस तरीके से अपनी मदर को जान से नहीं मारती। और अब इसी रिग्रेट के साथ लिया को अपनी पूरी जिंदगी गुजारनी होगी। इस पूरी कहानी की स्टोरी लाइन ने इतना तगड़ा मोमेंट ले लिया जिससे कि कोई भी अंदाजा नहीं लगा सकता कि अंत इसका ऐसा हो सकता है। और इतनी खतरनाक एंडिंग होने के बावजूद भी ये मूवी अंडररेटेड है। ऐसी बहुत सारी अनोखी मूवी देखना चाहते हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देना, और अगर आपको मेरा एक्सप्लेनेशन एक परसेंट भी अच्छा लगा होगा ना तो आकर हमारे चैनल के साथ जुड़ जाइए। मिलते हैं इसी तरीके की मजेदार वीडियोस में, तब तक के लिए बाय बाय।